आप सुभी तो जानते हैं कि एसाइश सेकूरूटी गार्ड में जो है निव वेकेंसी आ चुकी है और आप सुभी बहुत दिनों से बेचैन है कि आप जो है एसाइश सेकूरूटी गार्ड में जॉब करें और एक अच्छी खासी सेलरी के साथ एक अच्छी मुहायम प्राप्त करके एक अच्छी कमपनी में लगे तैसे में दोस्तों देखा जाए तो एसाइश सेकूरूटी गार्ड की बहुत परी वेकेंसी आ चुकी है अगर आप भी चाते हैं कि एसाइश सेकूरूटी गार्ड में जॉब करें तो आप जो है बिल्कुल न घब रहिए और जल्द जल्दे इस वीडियो को पूरा देखकर आप सारी जनकारी ले लिजे उसके बाद आप इस वीडियो को माध्यम से देखकर आप इससे अप्लाई जरूर करें और आप इसमें जाकर एक अच्छी खासी जॉब पास सकते हैं दोस्तो इस ईस वीडियो को मैं पास करते हैं तो सिक्रूरीटी गार्ड रिकॉर्मेंट के लिए आपलाई आ चुका है। अगर आप इसमें जाते हैं तो आप आहने सब्सक्राइब डेसकी है। यानि अगर आप इसमें भरती होते हैं तो आपको जो है basic details क्या क्या इसमें तो company यहाँ पर देशाता है company name security intelligence services post name security guard security supervisor यानि खाजाए तो दोस्ते इसमें जो है total दो post के लिए vacancy निकली है अगर आप चाहते हैं कि security guard and security supervisor में भरती ले तो आपको ले जो है एक अच्छी का सी vacancy हो सकती है total post की बात करते हैं तो दोस्तो total post पांच सब पचास रहने वाला है salary 14 अच्छा से लेके 20,000 प्राती मन्त job location all इंडिया order benefit, inform, fee of ESI pension, bonus तो दोस्तो इतना जो इसमें को total मिलने वाला है अगर आप चाहते हैं कि अच्छी खासी job करें तो आप इस वीडियो के step देखते रहे है next में दोस्तो eligibility criteria for ESI security guard 2023 के लिए तो यहाँ पे age limit 21 से लेके 36 years, gender male only, qualification की बात करते हैं तो qualification 10th pass and graduation यानि इसमें दो vacancy के लिए है, एक security guard के लिए जो जिसमें 10th pass चाहिए, एक security supervisor के लिए जो graduation चाहिए, experience pressure candidate, height की बात करते हैं तो दोस्ते इसमें height जो है security guard 168 cm, security supervisor 170 cm, इसे security में campus में जाने से पहले आप नीचे देगए link पर आवेदन कर ले, आवेदन करने के बाद shortlist उमिद्वारों को सुचित किया जाता है, कि जीन उमिद्वारों को सुचित किया जाता है, वो खिर्प्रव वही इस campus में आए, इस campus में जूरी अने जनकारिया आपको मेसेज या email SMS के माध्याम से दी जाएगी, अपने साथ दस्वी की कच्छा की मार्श्री तता सेचनी की वोता समनित अने दस्तवेश तता अधारकार, फोटो, सर्टिफिकेट, भैक्सिन सर्टिफिकेट, आदि दस्तावेश जरूर लेकर आए, तो दोस्तों मैंने आप से व वीडियो में भी दिनगा कि इसमें जो है आपको और क्या-क्या डॉक्मेंट्स लगेगा, तो यहाँ पर दे सकते हैं, दिया गया है, पेसे इस रिकूर्टी केंपस में जाने से पहले दिये गए नीचे लिंक, यानि कहा जाए तो यहाँ पर एक लिंक दिया गया है, जो मैं आपको decision के नीचे दूगा, वहाँ से आप इस link पर जैसे ही click करते हैं, तो दोस्तों आपको जो है कुछ इस तरह से option आएगा, जिसमें आप click करके आप इस apply कर सकते हैं, सोगा जहाँ पर दे सकते हैं कि NCS government दिया गया है, National Carrier Service, यानि कहा जाए तो National Carrier Service के तहत आपको इसमें पाम सब पचास उनवल आए, posted on 31.2.3, last day apply 24.2.3, यानि कहा जाए तो अगर आप इस SIS Security Guard में जोब करते हैं, तो आपको जो है last day 24.2.3 के पहले जो आप इस apply करना परेगा, Company Name Security and Intelligence Services India Limited, Job Titles SIS One Day Job Camp at Amarapur Banka, दोस्तों यहाँ पर दे सकते हैं कि जो यह भेकान से चलेगी, वो होने वाला है SIS One Day Job Camp at Amarapur Banka में, Organization Name Company, Sector Other Services Activities, International Area, Internal Security, Security Guard, तो दोस्तों इसमें देख सकते हैं कि बहुत सरी जनकारी आपको दी गई है, जिसके तहाँ आप इसमें जॉब कर सकते हैं, अगर लगता है कि आपको कोई भी और अधिक जनकारी चाहिए, तो आप हमें जरूर कमेंट करें, मैं आपको कमेंट के माध्याम से भी जनकारी देद दूगा, तो आसा करता हूं दोस्तों कि आपको जो है बहुत सरी जनकारी मिल गई है, अगर मिल गई है तो इस चेनल को प्लाई कर सकते हैं उसके बाद आपको इमेल या मेसेज को द्वारा आपको सुचित किया जाएगा कि कौन से इस्टुडेंट जो है सेलेक्ट हुए है कौन इस्टुडेंट सेलेक्ट नहीं हुए है तो चलिए दोस्तों मिलते हैं ऐसे ही नीच आपके बीच निव डेज निव कंपनी के साथ